modi सरकार के काबिल मंत्रियों में गिने जाने वाले नितिन गडकरी आज फिर चर्चा में है। विपक्ष, खासतौर पर कांग्रेस, उनके इस बयान को ले उड़ी है जिसमें उन्होंने कहा कि सपने दिखाकर पूरे नहीं करने पर जनता पिटाई करती है। विपक्ष कह रहा है कि नितिन गडकरी अपनी ही सरकार, खासतौर पर पीएम Narendra modi को आईना दिखा रहे हैं, क्योंकि अच्छे दिन लाने का सपना सरकार पूरा नहीं कर सकी। लेकिन bjp का मानना है कि गडकरी ने जो कुछ कहा वो कांग्रेस के लिए कहा था। वैसे नितिन गडकरी पिछले कुछ महीनों में अपने ऐसे बयानों के लिए चर्चा में रहे हैं, जिससे विपक्ष ने कहा कि वो modi के खिलाफ बोल रहे हैं। मसलन दिसंबर 2018 में उन्होंने कहा था, हार और असफलता की जिम्मेदारी भी नेतृत्व को लेनी चाहिए। हालाँकि जब जब बयान पर हंगामा हुआ, गडकरी की ओर से सफाई भी आई कि उन्हें संदर्भ से काटकर अलग पेश किया जा रहा। दिसंबर 2018 में उन्होंने बयान जारी करके कहा कि उनके और पार्टी नेतृत्व के बीच विरोध दिखाने की साजिश नाकाम होगी। लेकिन फिर भी जब गडकरी के बयान सुर्खियां बन रहे हैं तो सवाल तो उठेंगे ही कि क्या कोई और खिचड़ी पक रही। इसलिए आज dangal में सीधे सीधे सवाल पूछेंगे कि नितिन गडकरी का निशाना आखिर किस पर है? विपक्ष को गडकरी की बातों में अब रब क्यों दिखता है? गडकरी बनाम modi का एजेंडा क्या कांग्रेस चला रही है? पूर्ण बहुमत नहीं आया तो क्या गडकरी bjp का प्लान बी हो सकते? और क्या नितिन गडकरी की महत्वाकांक्षा उनसे ऐसे बयान दिलवा रही है? आज का dangal इन्हीं सवालों पर होगा।
कि सपने जो होते हो दिल के अंदर होते हैं। कोई भी सत्ता आंखें निकाल सकती है, पर दिल के अंदर छुपे हुए सपनों को कोई समाप्त नहीं कर सकता। और दूसरी सपनों की और एक विशेषता है कि सपने दिखाने वाले लोग, नेता लोगों को अच्छे लगते हैं, पर दिखाए हुए सपने अगर पूरे नहीं किए तो जनता उनकी पिटाई भी करती है। इसलिए सपने वही दिखाओ जो पूरे हो सकते हैं।
और गडकरी साहब का जो बयान है उसके तो बहुअर्थी बयान है, कमाली बयान उन्होंने दिया है कि हम झूठे वादे वादे नहीं करते हैं, झूठे आश्वासन नहीं देते और जो नेता झूठे आश्वासन झूठे वादे करता है उनकी पिटाई होती है। ये अब इसका अर्थ आप निकालिए, ये तो बहुअर्थी बयान है।
देश की जनता ने जब देखा कि कांग्रेस ने वादे पूरे नहीं किए तो पिटाई हुई। हम लोगों की सरकार से लोगों को सीखना चाहिए। कहा कि सड़क बनाएंगे, तेजी से बना रहे हैं। कहा जनधन खाता खोलेंगे, खोल रहे हैं। कहा अठारह हजार गांव में अंधेरा दूर करेंगे, दूर किया। कहा उज्ज्वला स्कीम लाएंगे, लोगों के आंख से जो धुआं है उसको दूर करेंगे, महिलाओं को सम्मान देंगे, पूरा किया। कहा देश में शौचालय बनाएंगे, पूरा किया। कहा मुद्रा लोन देंगे, आज अठारह करोड़ के करीब नौजवानों को ये लोन मिला है। तो हम देश के अंदर जो वादा करते हैं उसको पूरा करते हैं।
बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, और इसीलिए हमने हंड्रेड परसेंट वादे पूरे किए हैं। देखिए क्या है, आप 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 जो है वो बात का बतंगड़ कोई बनाता है तो उसकी वो उसकी प्रॉब्लम है। नितिन गडकरी जी या पार्टी के जो और भी वरिष्ठ लोग हैं वो जो है वो एकदम ऑनेस्टी के साथ साफ सुथरे तरीके से अपनी बात कहते हैं और उसका जो है वो कोई अर्थ का अनर्थ निकालने की ज़रूरत नहीं है।
नितिन गडकरी जी ने इशारा कर दिया, सपने किसने दिखाए थे? पंद्रह लाख काला धन वापस आएगा, दो करोड़ रोजगार मिलेंगे, हवा हवाई बातें थी। तो उन्होंने साफ कह दिया। इसमें तो रॉकेट साइंस ही नहीं चाहिए कि नितिन नितिन गडकरी जी किसके लिए कह रहे हैं। और इस बात से मैं भी इत्तेफाक रखता हूं कि जो मंत्रालय वो देख रहे हैं उसमें उन्होंने कोई कोताही नहीं बरती है, क्योंकि उन्होंने कोई आसमानी वादे नहीं किए जिसको जमीन पे उतार ना सके। तो संदेश स्पष्ट है, संदेश वाहक ने अपना काम कर दिया।
कितने काम किए इसका उल्लेख नितिन गडकरी जी ने हाल ही में हमारे राष्ट्रीय अधिवेशन में अपने स्पीच में दिया था। और जो 50 साल में काम नहीं हुए ऐसे काम हमने साढ़े चार साल में कर कर दिखाया। और साफ तौर पर मेरा मानना है नितिन गडकरी जी का इशारा राहुल गांधी की तरह है, जो महाभारत में उत्तर कुमार के तरह बहुत बड़े-बड़े बयान देते हैं, बड़े नाटक करते हैं, नाटकीय अंदाज में भाषण देते हैं, बट लेकिन करने की क्षमता कुछ रखते नहीं हैं।
अगर गडकरी जी को कांग्रेस का नाम लेना होता तो क्या बताना पड़ता कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जो किए थे। अरे वो तो साफ साफ कह रहे हैं कि ये वादे जो कर देते हैं नेता, कर ये देते हैं, फिर जनता पीटती भी है, उस समय अच्छे लगते हैं। तो अब कई जगह bhartiya janta party के नेताओं के साथ दुर्व्यवहार भी हो रहा है, नहीं होना चाहिए। कहीं कहीं दौड़ाए जा रहे हैं, कहीं के लोग कह रहे हैं पहले दो पंद्रह लाख उसके बाद आओ। तो ये सारी समस्याएं भाजपा झेल रही है, वो उसका दर्द है जो उनके मुंह से निकला है। मैं समझ सकता हूँ गडकरी जी ने बहुत ठीक बात कही है, सच कहा है।